हेलो फ्रेंड्स, मैं सुधीर आपका अपने यूट्यूब चैनल एस में स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आईपीएल के फर्स्ट मैच की, जो कि खेले जाएगा CSK vs RCB के बीच में। और ये जो मैच है वो चेन्नई के ग्राउंड पे खेले जाने वाला है। तो सारी चीज़ें हम बात करेंगे चेन्नई के ग्राउंड पे कि कितने कितने रन बने हुए हैं, किस तरीके की पिच है वहाँ पे, ये सब कुछ डिस्कस करूँगा। बट इस वीडियो में मेन फंडा ये है कि आपको किस तरीके से अपनी टीम बनानी है, ये चीज़ बताने वाला हूँ। और श्योर शॉट दिखाने वाला हूँ मैं कि अगर आप इस तरीके से टीम बनाते हैं तो डेफिनेटली आपका जो है एक करोड़ रुपए फिक्स है। क्योंकि अब जो है एक करोड़ रुपए, ठीक है, अब एक करोड़ रुपए केवल फर्स्ट प्राइज को नहीं मिल रहा है, अब फर्स्ट रैंक वाले को नहीं मिल रहा है, वो मिलेगा first rank, second rank, third rank, fourth rank, fifth rank से लेकर इलेवेंथ रैंक तक। आप क्लियरली देख सकते हैं यहाँ पे कि ड्रीम इलेवन ने एक नया अपडेट निकाला है, ठीक है, कि जब भी कोई प्लेयर फर्स्ट रैंक से लेके, ठीक है, और इलेवेंथ रैंक तक लाता है, यहाँ फर्स्ट रैंक को एक करोड़ रुपए है, सेकेंड रैंक को एक करोड़ रुपए है, ठीक है, और इलेवेंथ रैंक तक जो है एक करोड़ रुपए है फर्स्ट मैच में। कोई भी प्लेयर जो है फर्स्ट रैंक से लेके इलेवेंथ रैंक तक आता है तो उसको कितने मिलने वाला है, एक करोड़ रुपए मिलने वाले हैं। तो जो ट्रिक इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं वो एक बार नहीं हुआ है, वो दो बार नहीं हुआ है, वो तीन बार नहीं हुआ है, वो हुआ है पूरे आईपीएल हिस्ट्री में पंद्रह बार, और सोलहवीं बार होने के ज़्यादा चांसेस हैं। क्योंकि मैं दिखाऊंगा, ये डेटा भी दिखाऊंगा आपको कि ये जो जब टीमें खेलती हैं तो इन दोनों की टीमों के पास वो कैपेबिलिटी है कि ये उस तरीके का ब्रांड ऑफ Cricket खेल सकती हैं। मैं प्रूफ के साथ आपको दिखाने वाला हूं। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, इस वीडियो को लाइक करिएगा, और अभी तक आप अगर टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किए हैं तो जाइए उसको ज्वाइन कर लीजिए। इसी वीडियो के नीचे आपको जो है यहाँ पे मोर का बटन दिख रहा होगा, इस मोर के बटन पे क्लिक करेंगे आप तो टेलीग्राम का जो है लिंक दिखेगा। टेलीग्राम के लिंक पे आप क्लिक करेंगे तो आपको ज्वाइन का बटन दिखेगा, आप जाके सिंपली जाके ज्वाइन हो सकते हैं। ज्वाइन होने का फ़ायदा ये है कि ये जो पीडीएफ है, जिस पीडीएफ के साथ मैं डेटा को एक्सप्लेन करता हूँ, वो पीडीएफ आपको मैं मैच स्टार्ट होने के पहले वहाँ पे प्रोवाइड करता हूँ करूँगा। जीएल और एसएल की टीम मैं वहाँ पे प्रोवाइड करने वाला हूँ। फिर मैं प्रोवाइड करने वाला हूँ आपको कि पिच की क्या लाइव कंडीशन है, और साथ ही साथ अगर आठ बजे मैच है तो साढ़े सात बजे मैं वहाँ पे लाइव आता हूँ। लाइव डिस्कशन करते हैं हम कि किसको लेना चाहिए और किन प्लेयर को ड्रॉप करके चल सकते हैं, कैसी कंडीशन है, कैसा वेदर है, कौन सा जो है प्रबल दावेदार है कैप्टन के लिए और कौन सा प्रबल दावेदार है वाइस कैप्टन के लिए। तो ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करते हैं टेलीग्राम चैनल पे, तो जाइए और उसको ज्वाइन हो जाइए। अब हम बात कर लेते हैं कल के मैच की होने वाले प्रॉबेबल प्लेइंग इलेवन की, है ना। तो प्रॉबेबल प्लेइंग इलेवन में अगर हम बात करें आरसीबी की, तो आरसी की आरसीबी की तरफ से जो खेलने वाले प्लेयर हैं वो हैं Faf du Plessis, Virat Kohli, Rajat Patidar, Cameron Green, Glenn Maxwell, Dinesh Karthik, Anuj Rawat, Karan Sharma, Alzarri Joseph, Mohammed Siraj और आकाशदीप। तो ये प्रॉपर प्लेइंग इलेवन होने वाली है। अगर आप बात करेंगे आरसीबी की तरफ से, इसमें से कुछ प्लेयर ऐसे हैं जो फिक्स प्लेयर है और उनको आपको लेना चाहिए, जैसे कि विराट कोहली हैं, रन मशीन। फॉफ डुप्लेसिस अक्सर देखा गया है कि ये फर्स्ट इनिंग में अगर बैटिंग है तो लंबा खेलते हैं, सत्तर से अस्सी रन का स्कोर करके देते हैं। ग्लेन मैक्सवेल अगर इनको बैटिंग में चांस मिलता है तो बैटिंग भी करते हैं और बॉलिंग से भी वहाँ पे विकेट लेंगे, क्योंकि ये जो मैच है वो चेन्नई में होने वाला है और स्पिनर को वहाँ पे सपोर्ट मिला है, हमें हाल ही में देखा है, ठीक है। और और बात करें अगर हम अल्जारी जोसेफ और मोहम्मद सिराज में से, तो किसी एक को आपको लेना चाहिए। तो ये सारे फिक्स प्लेयर हैं, इस तरीके का कॉम्बिनेशन बनता है अगर आप बात करेंगे बेंगलुरु की। नाउ अगर हम बात करते हैं चेन्नई की, तो चेन्नई की तरफ से अगर फिक्स प्लेयर की बात करेंगे, सबसे पहले तो प्रॉबल प्लेइंग इलेवन देख लेते हैं। इसमें कुछ चेंजेस हो सकते हैं, ठीक है, वो आपको टेलीग्राम चैनल पे आपको पोस्ट कर दिया जाएगा। बट आप प्रॉबल प्लेइंग इलेवन देखिए, Ruturaj Gaikwad, Rachin Ravindra, Ajinkya Rahane, Daryl Mitchell, Shivam Dube, Ravindra Jadeja, M S Dhoni, Deepak Chahar, Shardul Thakur, Maheesh Theekshana और मुस्तफिजुर रहमान। तो ये प्रॉबल प्लेइंग इलेवन होने वाली है सीएसके की तरफ से। बाकी बात कर लेते हैं इसके फिक्स प्लेयर की, तो ऋतुराज गायकवाड़ को देखा गया है कि ये भाई बहुत रन मारता है, सेंचुरी पे सेंचुरी मारता है। रविंद्र जडे रविंद्र रचिंद्र रविंद्र जो है ये न्यूजीलैंड के खिला न्यूजीलैंड से बहुत ही अच्छा खेलते हैं, ठीक है, तो इनको भी आप फिक्स प्लेयर में ट्राई कर सकते हैं। और जो है रविंद्र जडेजा ये आपके एक फिक्स प्लेयर हो गए, दीपक चहर आपके फिक्स प्लेयर हो गए, और महेश तीक्षणा को देखा गया है, क्योंकि अभी इनका सिलेक्शन परसेंटेज कम है इसलिए मैं इनको जो है अभी फिक्स प्लेयर में नहीं रखता हूं। बाकी डैरिल मिचेल ये भी आपके फिक्स प्लेयर होंगे, शिवम दुबे ये भी आपके फिक्स प्लेयर होंगे। यानी इस टीम से अगर हम बात करें तो एक दो तीन चार पाँच छः, छः फिक्स प्लेयर दिख गए आपको। और पिछली टीम से अगर हम बात करें तो वहां से भी छः प्लेयर थे फिक्स प्लेयर, यानी टोटल बारह प्लेयर हैं, ठीक है। और इन बारह में से आपको कितने प्लेयर लेने हैं, आठ प्लेयर लेने हैं। तो वो कौन से आठ प्लेयर होंगे इस वीडियो में आपको क्लियर हो जाएगा। नहीं तो आपने लास्ट वीडियो अगर देखा हो तो स्टैट्स के साथ मैंने एक्सप्लेन किया था कि किन प्लेयर को आपको लेना चाहिए और किन प्लेयर को ड्रॉप करके चलना चाहिए, आप जाके उसको देख सकते हैं। इस वीडियो में आपको मैं वो रामबाण इलाज देने वाला हूं ताकि जो है आप उससे अपनी टीम बनाएं, विथ प्रूफ के साथ मैं दिखाने वाला हूं, तो बने रहिएगा इस वीडियो में और इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। ये मैंने स्टैट्स निकाला है इस ग्राउंड का कि लास्ट के चार मैचेस में क्या हुआ है यहाँ पे, ताकि इनके अकॉर्डिंग ही हम अपनी टीम को बनाएंगे, है ना। जब भी कितना विकेट गिरा हुआ है और कितने रन बने हुए हैं उसी के अकॉर्डिंग ही हम अपनी टीम को बनाते हैं, ताकि जो है वो जो स्टैट्स है उसी स्टैट्स के बीच में Cricket जो है लाया करता है। कभी-कभी होता है कि वो स्टैट्स, Cricket जो अनिश्चितताओं का खेल है तो वो स्टैट्स जो है आगे कोई टीम निकल जाए, वरना आप क्लियरली यहाँ पे देख सकते हैं। देखिए डेढ़ सौ से नीचे की अगर स्कोर की हम बात करें तो यहाँ एक बार दिख रहा है आपको, ठीक है, दो बार दिख रहा है, तीन बार दिख रहा है, चार बार दिख रहा है, यानी आठ इनिंग में चार बार ऐसा है कि जहां पे डेढ़ सौ से नीचे रन बना हुआ है। और इनो इन चारों बार आप देखिएगा तो आपको विकेट ज़्यादा गिरा हुआ दिखेगा। यहाँ पे देखिए दस विकेट गिरा हुआ है, यहाँ पे छह विकेट गिरा हुआ है, यहाँ पे चार विकेट गिरा हुआ है और यहाँ पे देखिए आठ विकेट गिरा हुआ है, ठीक है। यानी इस तरीके से आपको सोचना पड़ेगा कि कितना रन बनेगा और कितने विकेट गिरेंगे और कौन सा ऐसा बल्लेबाज बल्लेबाज होगा जो टॉप ऑर्डर अगर फेल हो रहा है या मिडिल ऑर्डर फेल हो रहा है या लोअर मिडिल ऑर्डर फेल हो रहा है, उसके अकॉर्डिंग ही हमको अपने गेंदबाज और बल्लेबाज को चूज करना होता है। बाकी इस वीडियो में मैं आपसे एक चीज़ कंफर्म करना चाहता हूं कि जिसकी हम, मतलब अगर आप उस तरीके से अपनी टीम बनाते हैं तो श्योर शॉट आपकी विनिंग होती है, ठीक है। और इसके लिए मैंने आपके लिए एक आंकड़ा लेके आया है। ये जो आंकड़ा है ये है कि कौन सी ऐसी टीम है जो दस विकेट से जीती है। तो दस विकेट से जीतने वाली अगर टीम की हम बात करें तो आरसीबी भाई देखिए सबसे ज्यादा आरसीबी का नंबर है, चार बार जो है पूरे थ्रू आउट द आईपीएल ये चार बार जो है दस विकेट से जीती है। दो हज़ार दस में एक बार, दो हज़ार पंद्रह में एक बार, दो हज़ार अठारह में एक बार और दो हज़ार इक्कीस में एक बार, है ना, दो हज़ार इक्कीस में एक बार। यानी इस चीज़ों को समझने की कोशिश करिए, ठीक है। फिर दूसरी बार दूसरे नंबर पे कौन है, सीएसके है, ये दो बार जीती हुई है दो हज़ार तेरह में और दो हज़ार बीस में। मुंबई इंडियंस जो है दो बार जीती हुई है दो हज़ार बारह में और दो हज़ार बीस में। सनराइजर्स हैदराबाद जो है दो बार जीती हुई है दो हज़ार सोलह और दो हज़ार बीस में। दिल्ली जो है एक बार जीती हुई है दो हज़ार नौ में। पंजाब एक बार जीती हुई है दो हज़ार सत्रह में और कलकत्ता जीती हुई है एक बार दो हज़ार सत्रह में, ठीक है। डेक्कन चार्जर्स जीती हुई है दो हज़ार आठ में, है ना, दो हज़ार आठ में डेक्कन चार्जर्स जीती हुई है और राजस्थान रॉयल्स जीती हुई है दो हज़ार ग्यारह में। लखनऊ सुपर जायंट और जो है आपका गुजरात टाइटंस को अभी तक दस विकेट से विनिंग नहीं हुआ है। तो मैं क्लियरली आपको बता दे रहा हूं कि अगर ये सोलहवीं बार अगर हुआ, ये टोटल मिलाएंगे तो आप पंद्रह बार हुआ, अगर सोलहवीं बार ये फिर से हिस्ट्री रिपीट हुई तो आपको किस तरीके से आपकी अपनी टीम बनानी है वो चीज़ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं, ठीक है। सबसे पहले उससे पहले हम ये देख लेते हैं कि किस तरीके का स्कोर चेज हुआ है। दो हज़ार सत्रह की अगर हम बात करें तो जो है जीएल वर्सेस केकेआर के बीच में मैच था, एक सौ चौरासी रन चेज हुआ था, जिसमें केकेआर ने जो है केकेआर को विनिंग मिला था, ठीक है, केकेआर जीती थी। आईपीएल 2021 की बात करें तो आरसीबी वर्सेस आरआर का मैच था राजस्थान रॉयल्स का, वहां एक सौ इक्यासी रन चेज हुआ था। आईपीएल 2020 की बात करें तो Kings Eleven Punjab versus CSK का मैच था, वहां एक सौ इक्यासी रन चेज हुआ था। Rajasthan Royal versus R MI की बात करें तो वहां एक सौ तिरसठ रन चेज हुआ है। एमआई वर्सेस डीसी की बात करें तो वहां पे जो है एक सौ पचपन रन चेज हुआ है और 2008 में चेज हुआ। 2020 में जो है एसआरएच वर्सेस एमआई का एक सौ इक्यावन रन चेज हुआ था। Kings Eleven Punjab versus CSK का एक सौ उनतालीस रन चेज हुआ है, ठीक है। और देखिए सारे लगभग बड़े टोटल चेज हुए हैं, है ना। आप एक चीज गौर करेंगे, इसमें एक सौ सैंतीस रन चेज हुआ है, यहाँ पे एक सौ चौंतीस रन, एक सौ सोलह रन, निन्यानवे रन, तिरानवे रन, बानवे रन और अड़सठ रन। तो चलिए ये तो जो है ये छोटा टोटल है, यहाँ से लेके यहाँ तक, है ना, यानी एक दो तीन चार पाँच छः, छः टोटल जो टोटल है वो छोटे टोटल है। लेकिन बात करेंगे आप एक सौ चौरासी रन बिना विकेट खोए, ठीक है, एक सौ इक्यासी रन बिना विकेट खोए, एक सौ इक्यासी रन बिना विकेट खोए, एक सौ तिरसठ रन बिना विकेट खोए, यानी आप देखिए लगातार ये लंबे स्कोर जो है, बड़े स्कोर बिना विकेट खोए हुए जो है चेज हुए हैं। तो आपको इस तरीके से, इस तरीके की टीम, इस तरीके के अगर आ, कल का मैच जो है इस तरीके का कुछ घटता है तो आपको किस तरीके की टीम बनानी है ये वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो बने रहिएगा, इस पूरे वीडियो को देखते रहिएगा और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है दोस्तों तो लाइक कर दीजिए। आइए देखते हैं कि किस तरीके से आपको बनानी है अपनी टीम, ठीक है। तो सबसे पहले मान लीजिए कि सीएसके का प्लेयर है यहाँ पे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, ग्यारह प्लेयर सीएसके के हो गए। आरसीबी के अगर हम बात करें तो आरसीबी के प्लेयर हो गए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, ठीक है। अब देखिए इस सिनारियो में क्या होने वाला है, डिफरेंट डिफरेंट सिनारियोज लेके हम चलते हैं, है ना। अब सीएसके का, सीएसके की तरफ से, ठीक है, सीएसके पहले टॉस जीती और टॉस जीत के पहले बल्लेबाजी की। बल्लेबाजी करने के बाद बल्लेबाजी करने के बाद जो है इन्होंने टोटल दिया 160 रन का, ठीक है। और उसको हम जिस सिनारियो की हम बात कर रहे हैं उसको जो है आरसीबी ने चेस कर लिया, ठीक है, बिना विकेट खोए, ठीक है, बिना विकेट खोए आरसीबी ने चेस कर लिया, ठीक। तो किस तरीके के प्लेयर्स को हमको लेना है और किस तरीके के प्लेयर्स को हमको ड्रॉप करके चलना है, ये चीज़ हम थोड़ा देखते हैं, है ना। अब जब 160 रन बना हुआ है, उस 160 रन में आपको मान के चलिए कि पाँच से सात विकेट गिरेगा, ठीक है, पाँच से सात विकेट गिरेगा, ठीक। अब ये पाँच से सात विकेट कौन से लेंगे, कौन से बॉलर लेंगे, ठीक है, ये चीज समझने की जरूरत है। किस बैट्समैन को आपको लेना है ये चीज समझने की जरूरत है, ठीक है, और किन के बॉलर्स को आपको लेना है ये भी चीज समझने की जरूरत है आपको, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं, चीजों को समझने की जरूरत समझते हैं थोड़ा, ठीक। तो यहां से अगर अगर आप देखें सीएसके अगर टॉस जीत के पहले बल्लेबाजी करता है तो नंबर एक, नंबर दो, नंबर तीन, नंबर चार, ये नंबर चार तक तो आपके बल्लेबाज होंगे, नंबर पाँच और छः ऑलराउंडर होंगे, और नंबर सात, आठ, नौ, दस, ठीक है, नंबर पाँच तक जो है ग्यारह, ये आपके जो है बॉलर्स होंगे, ठीक है, या ऑलराउंडर समझ लीजिए यहाँ से सात सात तक हैं, ठीक है, और जो है यहाँ पे नौ दस, आठ नौ दस ग्यारह जो है आपके बॉलर हो गए, है ना। अगर टीम स्ट्रक्चर की बात करें तो इस टाइप का कुछ टीम स्ट्रक्चर रहता है जब भी आप जो है टीमें देखते हैं तो। तो इस कंडीशन में आपको किसको लेना है, आपको टॉप ऑर्डर बल्लेबाज में से एक एक छोड़ के लेना है। मान लीजिए कि अपने फर्स्ट डाउन लिया, ठीक है, फर्स्ट नंबर के बल्लेबाज को लिया तो सेकंड को छोड़ेंगे, थर्ड को लिया, ठीक है, तो फोर्थ को छोड़ देंगे, ठीक। इस तरीके से आपको यहाँ से तीन बल्लेबाज भर लेने हैं, ठीक है। फिर यहाँ से आपको क्या करना है, दोनों के दोनों ऑलराउंडर्स भर लेना है, ठीक है। ऑलराउंडर्स इसलिए भर लेना है कि मोस्ट ऑफ द टाइम ये देखा गया है कि ऑलराउंडर ही चलते हैं ऐसे सिचुएशन में, यानी तीन दो पांच प्लेयर यहाँ से हो गए, ठीक है। और और यहाँ के गेंदबाज को नहीं लेना है, ठीक है, यहाँ के गेंदबाज को इसलिए नहीं लेना है क्योंकि आरसीबी का तो कोई विकेट ही नहीं गिरेगा। अब जब आरसीबी का विकेट नहीं गिरेगा भाई, ठीक है, तो यहाँ का गेंदबाज क्या हो जाएगा, डेड गेंदबाज हो जाएगा, ठीक है, यहाँ के गेंदबाज को कोई विकेट नहीं मिलेगा, ठीक है, इसलिए यहाँ के गेंदबाज को लेना ही नहीं है, ठीक। समझ में आ, आ रही है चीजें। अब बल्लेबाजी की अगर हम बात करें तो हमें श्योर शॉट है कि यहाँ से दो दस विकेट से ये तो जीतने वाले हैं, ठीक है, तो हम दस विकेट से जीतने वाले के प्लेयर को में से ओपनर और जो है सेकेंड ओपनिंग में से दोनों को ही लेंगे, ठीक है, फर्स्ट एंड सेकेंड। मान लीजिए कि इनकेस एक विकेट भी गिर गया, ठीक है, तो आपने थर्ड वाले को ले लिया, अदरवाइज जो है लेने की जरूरत नहीं है। यहां से लेके यहां से इसको थर्ड वाले को ड्रॉप करके आप यहां से जो सीएसके की तरफ से एक बल्लेबाज और ले सकते हैं, ठीक है। बाकी अगर हम गेंदबाजों की बात करें तो आपको चार गेंदबाज लेना है, और वो चार गेंदबाज कहां से लेना है, आरसीबी की तरफ से लेना है। आरसीबी की तरफ से यानी आपको लेना है फ्रंट लाइन गेंदबाज पहले तो दो, ठीक है, दसवां और ग्यारहवां, ठीक है, जो स्टार्टिंग में दो ओवर फेंकते हों उनको लेना है, ठीक है। बाकी दो जो गेंदबाज होंगे उनमें से इन दो गेंदबाज में से किसी एक को लेना है और एक आपको ऑलराउंडर लेना है, ठीक है। यानी इस तरीके से आपको जो है चार जो है गेंदबाज पूरे कर लेना है और यहाँ से जो है आपके दो बल्लेबाज हो गए, यानी टोटल कितने हो गए, छह छह प्लेयर आपको आरसीबी से लेना है और पांच प्लेयर आपको किससे ले लेना है भाई, पांच प्लेयर आपको किससे ले लेना है, सीएसके की तरफ से लेना है। और इस तरीके से आपको अपनी टीम को बनाना है, ठीक है। एक बार जब टीम बन गई तो आपको कैप्टन और वाइस कैप्टन किसको बनाएंगे, मुद्दा ये आता है, ठीक है। तो कैप्टन का मतलब कि कोई ऐसा कोई ऐसा गेंदबाज जो मान लीजिए चार विकेट ले लिया हो, ठीक है, तो आप उसको कैप्टन बना दे रहे हैं। तो उस सिचुएशन में अगर जीएल की बात करेंगे आप, तो जीएल में आप कैप्टन हमेशा किसको बनाएंगे, जो गेंदबाज होगा उनको बनाएंगे। वाइस कैप्टन किसको बनाएंगे, इन दोनों ओपनर में से किसी एक को बनाएंगे आप वाइस कैप्टन, ठीक है, वाइस कैप्टन। अगर आप जीएल की बात कर रहे हैं तो एसएल की बात कर रहे हैं, श्योर शॉट विनिंग की बात कर रहे हैं, तो आप दोनों को क्या करेंगे, इन दोनों ओपनर्स को क्या कर देंगे, कैप्टन और वाइस कैप्टन बना के चल लेंगे, ताकि जब भी ये परफॉर्म करेंगे हमें जो है बहुत ज्यादा बेनिफिट मिलने वाला है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको अपनी टीम बनानी है आज के मैच के लिए, सॉरी कल के मैच के लिए जो CSK vs RCB के बीच में होने वाला है। बाकी कि और जो भी कॉम्बिनेशन है, जैसे आप मान लीजिए कि टॉप ऑर्डर बल्लेबाज को ले रहे हैं, यहां से आपने किसको ले लिया, फॉप को ले लिया और जो है आपने आरसी विराट कोहली को ले रखा है, ठीक है। तो अगर फॉप और विराट कोहली को आपने ले रखा है, ठीक है, तो उस सिचुएशन में अगर फॉप और विराट कोहली चलते हैं तो यहां से इस दूसरे वाले दूसरे वाले सीएसके में से, ठीक है, यहाँ से जो इनके टॉप ऑर्डर गेंदबाज हैं, जैसे दीपक चहर आते हैं स्टार्टिंग में फेंकने के लिए, ये नहीं चलने वाले हैं, ठीक है, और दूसरे आएंगे यहाँ पे तीक्ष्णा फेंकने के लिए, तो ये भी नहीं चलने वाले हैं। तो इस तरीके से आपको अपनी टीम में इनको ड्रॉप करके चलना है। तो इस तरीके की स्ट्रेटेजी के साथ आपको अपनी टीम बनानी है कल के मैच के लिए, ठीक है। तो अगर आपको ये वीडियो भाई इंफॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इस वीडियो को लाइक करिएगा और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन होना दोस्तों ना भूलिएगा, क्योंकि टेलीग्राम चैनल पे बहुत सारी चीज़ें होती हैं, तो जाके उसको ज्वाइन हो जाइए, ठीक है। वहाँ पे मैं जीएल और एसएल की टीम भी देता हूँ, वहाँ पे डिस्कशन भी करता हूँ कि किसको जो है लेना चाहिए और किसको नहीं लेना चाहिए, रन टाइम पे यहाँ पे कितना विकेट गिरेगा, कितने डिग्री यहाँ पे जो है स्पिन होगी गेंद, कितने कितना फास्ट बॉलर होगा, कितना बाउंसी विकेट है ये, स्लोअर विकेट है, ये सब कुछ जो है टेलीग्राम चैनल पे आपको डिस्कस होता है, तो जाइए और उसको जो है ज्वाइन कर लीजिए। कमेंट बॉक्स में कमेंट बॉक्स में आपको ये लिखना है कि कौन जीतने वाला है। अगर आप ऐसा लिखते हैं तो गिव अवे है आपके लिए, दो जीएल की टीम मैं स्पॉन्सर करने वाला हूं, ठीक है। तो जाइए नीचे लिखिए कि कौन जीतेगा। अगर आपका सही जवाब होता है, जो फर्स्ट सही जवाब देगा भाई उसको जो है दो जीएल की टीम स्पॉन्सर होगी मेरी तरफ से, ठीक है। तो जाइए फटाफट कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। जय हिंद।